हाँ जी, good morning. Parishkar classes Sardarshahar के यूट्यूब चैनल में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। आज है 30 मई, तो हम इस वीडियो में 30 मई से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं ना, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आप अपने परिष्कार को इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे फॉलो कर लेना, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन है वो भी तैयार हो गया है, तो आप उसको जाकर इंस्टॉल कर लीजिए, प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा। Parishkar classes Sardarshahar सर्च कर लेना, अदरवाइज़ आपको लिंक भी मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, यूट्यूब के अबाउट में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप अदर सोशल प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा, जुड़ सकते हो। और पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और वीडियो और पीडीएफ ये ऐप पे भी जुड़ती रहेगी, तो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करते हुए अपन आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में किस राज्य ने स्थानीय निकायों को जंगली सूअरों को मारने का आदेश दिया है? तो जंगली सूअरों को मारने का आदेश है वो किसने, स्थानीय निकाय को किसने दिया है? तो ये इसका सही आंसर है वो केरल ने दिया है। किसने दिया है? केरल ने साफ साफ बोल दिया है स्थानीय निकायों को भी जो जंगली सुअर है उनको मार दो, क्योंकि वो मानहानि पहुँच, जनहानि पहुंचा रहे हैं, सॉरी मानहानि नहीं, जनहानि पहुंचा रहे हैं, क्योंकि वो आसपास के गाँवों में आ जाते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि हम कुछ हम भी तो जंगलों को नष्ट कर रहे हैं, तो उन जानवरों को रहने की जगह भी तो नहीं मिल रही है, तो उस वजह से कुछ हम भी जिम्मेदार हैं, तो कुछ जानवर भी जिम्मेदार हैं, और कुछ प्रशासन भी जिम्मेदार है कि उसकी सही तरीके से निगरानी की जाए, आसपास दीवार करके उस पर निगरानी की जाए। लेकिन वो ही है। अब चलो इसके केरल ने है वो क्या कर दिया है, साफ साफ है वो जंगली सूअरों को मारने में अनुमति दे दी है। और केरल, तो वो केरल के बारे में भी जान जांचते हैं थोड़ा। तो इसकी कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, और अभी इसने संतोष ट्रॉफी है ना वो जीती है। और केरल ओलंपिक है ना वो भी कहाँ स्टार्ट होंगे, तो इसकी कैपिटल से स्टार्ट होंगे। और राज्य का पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस वो भी कहाँ है, तो वो भी केरल में है। तो चलिए अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हाल ही में राजनाथ सिंह जी द्वारा किस राज्य के नए रक्षा संपदा सर्किल का संपदा सर्किल को मंजूरी दी गई है? तो नए रक्षा संपदा सर्किल को मंजूरी है वो उत्तराखंड के लिए दी गई है। अपन ने कल भी चर्चा किया था उत्तराखंड का, तो आप क्वेश्चन लिखते रहना, एक अपनी डायरी डाल लीजिए जिसमें हर राज्य के जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं वो आप लिखते रहना। उससे डेली डेली है, आप छोटे छोटे हैं ना, आप इसको ऐसे मत करो कि हमें याद ही करना है, रटना ही है, बस इसको नॉर्मल ओवरली है वो पढ़ते रहो। जब एग्जाम आए उससे पहले एक बार उस डायरी को रिवाइज कर लो। उससे क्या है कि बस थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे चीज़ है ना, आप छोटे छोटे बदलाव करोगे तो वो उससे क्या होता है कि अचानक आपको है वो उसका बेनिफिट नहीं दिखता, लेकिन आपको पता नहीं चलता कि एक छोटा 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 बदलाव करते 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 एक दिन है वो बहुत बड़ा बदलाव हो जाता है। आप रोज़ाना थोड़े थोड़े दस दस पाँच पाँच सात सात क्वेश्चन पढ़ोगे। करंट अफेयर चीज़ ही एक ऐसी आपको डेली पढ़ना पड़ेगा। अगर आप पिछले छः महीने का ये देखोगे कि भी मैं दस मिनट के आप मेरा दस दिन रहे हैं एग्ज़ाम के, तो मैं बैठ जाऊं अब इसको और ढूंढता रहूं पूरा करंट अफेयर है वो पिछले छः महीने का रटता रहूं, बस सुबह शाम करंट अफेयर, कभी मुंबई ले आओ, कभी ऑब्जेक्टिव, कभी थ्योरी, प्रतियोगिता दर्पण, ऐसा करोगे तो जो पाँच छः क्वेश्चन आ रहे हैं वो आपके सही नहीं होंगे। और या तो उस पूरी बुक्स में पढ़ोगे, दो सौ ढाई सौ पेज के पन्ने की बुक पढ़ोगे, उसमें से क्वेश्चन मिलेंगे दो, तो मतलब क्या हुआ। इससे बेटर है आप छोटे छोटे बदलाव है वो डेली करते रहिए। छोटे वो सुना ही होगा आपने कि बूंद बूंद से घड़ा भर जाता है, बस ठीक वैसे ही है। एक चिड़िया है वो भी तो एक तिनके से अपना एक घोंसला बना लेती है, घर बनाती है और इतना शानदार बनाती है कि इंसान से तो नहीं बनता। वो कितने तरीके से है वो उसको सेट करती है। तो हमेशा अपने को छोटे छोटे बदलाव करने चाहिए। डेली है वो थोड़े थोड़ा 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 करंट अफेयर पढ़ते रहिए। और जैसे ही आप एग्जाम दोगे ना, तब आप उससे पहले आप उसी डायरी को रिवाइज कर लीजिए, आपको बेनिफिट है वो एग्जाम के अंदर आउटपुट मिल जाएगा। तब आप मेरे को बोल देना, अगर आप ऐसा करोगे और आउटपुट ना मिले तो आप जो बोलोगे मैं मैं करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ऐसा आपको करना पड़ेगा। डेली है वो रूटीन बनाना पड़ेगा कि दस पंद्रह मिनट मुझे करंट अफेयर देखना है और उसे नोटबुक में लिखना है। आपका जो भी आपको सक्सेस मिलेगी वो आपके, आपने जो सोच रखी है वो आपके कदमों में होगी, आपके जन्नत में होगी, आपको जन्नत नसीब होगी। तो उत्तराखंड क्वेश्चन से मैं थोड़ा भटक गया, माफ़ी चाहूँगा, ये थोड़ा मैंने आपको ज्ञान दिया है। पसंद आए तो लेते ज़रूर रहना, कमेंट भी करना आप। तो ये उत्तराखंड के बारे में अपन ने चर्चा कर ली। उत्तराखंड के सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी है, और वहाँ के गवर्नर गुरमीत सिंह हैं, कैपिटल देहरादून है। तो ये अपन चर्चा कर ली। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। उत्तराखंड कंटिन्यू तीन दिनों से चर्चा कर रहे हैं, तो बार बार मैं आपको क्या बताऊं, आप भी थोड़ा रिवाइज कर लो, फैक्ट है वो कमेंट बॉक्स में आप चर्चा कर लो। आईबीए की एथलीट समिति के अध्यक्ष के रूप में किसने चुना गया है? तो आईबीए की एथलीट समिति के अध्यक्ष के रूप में है वो किसे चुना गया है? तो वो लवलीना बोरगोहन को चुना गया है। लवलीना बोरगोहन को चुना गया है। ये है लवलीना बोरगोहन जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। इन्होंने चुनाव हुआ था वो, मतलब इनका वोटिंग हुई थी, भाई कह सकते हैं जैसे मॉनिटर की वोटिंग होती है ना, वैसे ही हुआ था। तो इसमें इन इनको है सबसे ज़्यादा है वो वोट मिले थे। आईबीए मतलब international boxing association, international boxing association की अध्यक्ष बन गई है लवलीना बोरगोहेन। तो आप याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में किसने भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट चालू किया है? तो भारत का पहला सौर हाइब्रिड पावर प्लांट है वो चालू किया गया है। ये राजस्थान स्टेट के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों है? क्योंकि एक तो ये अदानी ग्रुप है ना, Adani green arm, option number B, Adani नहीं हो सकता, ये अदानी ग्रीन आर्म है, इसने है और लगाया है। और ये कहाँ लगाया है? तो पवन ऊर्जा का ये प्लांट है। सौर ऊर्जा का भी दो दिन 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 पहले अपन ने देखा था तो वो अपने राजस्थान में लग रहा था, और अभी ये अदानी ग्रुप ग्रीन के द्वारा है वो अपने जैसलमेर स्वर्ण नगरी में लगाया जाएगा, क्योंकि आपको पता है जैसलमेर में काफ़ी खुला वातावरण है और वहाँ पर धूप भी पड़ती है, तो काफ़ी हवाएँ भी चलती हैं, और पवन मतलब हवाओं से ही यहाँ प्लांट लगेगा, तो अब हवाओं से बिजली बनेगी, सॉरी। तो सौर हाइब्रिड है वो कहाँ लगाया जाएगा? अपने राजस्थान के जैसलमेर में लगाया जाएगा, अडानी अदानी ग्रीन आर्म के द्वारा लगाया जाएगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, आप याद रखना, अच्छा वाला क्वेश्चन है ये। और राजस्थान, तो राजस्थान के बारे में आप सबको पता है, अंगदान स्मारक अपने जयपुर में है। जम जयपुर को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी 2019 में मिल गया था, लेकिन इसका फरवरी 2020 में है वो इसको वो प्रमाण पत्र है वो तो फरवरी 2020 में दिया गया था। और भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम भी जयपुर में ही बन रहा है। और नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो सरिस्का है, केवलादेव है, ये यहाँ पर रणथंभौर है, ये नेशनल पार्क है, तो आप याद रखना। और बायोफ्यूल लागू करने वाला ये पहला राज्य है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। जब से जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ था नवंबर 2000 से ये बड़ा राज्य है। टोटल सीमा इसकी 5920 लगती है, जिसमें 1070 है वो रेड क्लिफ रेखा है, तो आप याद रखना। और सबसे ज़्यादा 1600 किलोमीटर है वो मध्य प्रदेश के साथ, और 79 किलोमीटर है वो किसके साथ लगती है? पंजाब के साथ लगती है। ये अपन ने फैक्ट देख लिया। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करते हैं। अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आप बांग्लादेश भारत बांग्लादेश यात्री ट्रेन की तीसरी यात्रा कब प्रारंभ होगी? तो भारत बांग्लादेश ट्रेन की तीसरी यात्रा है वो एक जून से प्रारंभ होगी, सॉरी एक जून करना यहाँ पर जुलाई नहीं, एक जून से प्रारंभ होगी, मतलब इकतीस मई दो तीन दिनों के बाद में है वो प्रारंभ हो जाएगी। और ये एक जून को क्या बार है? तो एक जून को बुधवार है, तो ये बुधवार और रविवार दो दिन चलेगी। और पश्चिम बंगाल से राज राजधानी है ना बांग्लादेश की ढाका, वहाँ तक चलेगी। और ढाका राजधानी है तो इसके पीएम कौन है? तो पीएम है वो है, पीएम कौन है? तो पीएम है वो शेख हसीना इसकी पीएम है, तो आप याद रखना। अच्छा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बांग्लादेश के भी अपन पिछले दो तीन क्लासों में करंट अफेयर है क्वेश्चन है वो डिस्कस कर रहे हैं। महिला स्वास्थ्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्यवाही दिवस कब मनाया गया है? तो महिला स्वास्थ्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्यवाही दिवस 28 मई को मनाया गया है। कब? 28 मई को मनाया गया है। और ये 1987 से है अस्तित्व में आया है, मनाया जा रहा है। और इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये तो ना पूछे कि 2000 ये कब मनाया जाता है, लेकिन 2022 की जो थीम है ना वो ज़रूर पूछ सकते हैं। तो रेसिक्ट एंड परसिप्ट, इसकी थीम क्या है? रेसिक्ट एंड परसिस्ट इसकी थीम है, तो आप याद रखना। अच्छा क्वेश्चन है, थीम जरूर एक बार याद रखना है ना। हाल ही में किसने एवरेस्ट बेस कैंप पर चढ़ाए चढ़कर रिकॉर्ड बनाया? तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है कि एवरेस्ट बेस पर है वो चढ़ाई की है और ये मात्र 10 वर्ष की है और कहाँ की है? मुंबई की है। कहाँ? मुंबई की है ये। तो कौन है? तो इसका क्या नाम है? तो इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है वो है रिदिया ममानिया। क्या है? रिदिया ममानिया, जो ऑप्शन नंबर बी इसका दिखाई दे रहा है वो आपको इसका सही आंसर है। हृदय ममानिया इसका सही आंसर है। 10 वर्ष के हैं, मुंबई के हैं और इन्होंने फतेह किया है। और कितनी ऊंचाई पे किया है इन्होंने? तो पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ, तिरपन सौ चौंसठ बोल सकते हैं, पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ मीटर ऊंचाई है वो फतेह किया है। तो आप याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है। और इससे पहले भी अपन 2 दिन पहले चर्चा की थी, तो जो बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं वो माउंट एवरेस्ट पता किया था, तो वो पीनियल कौन सी बसाख थी, आप याद रखना, वो भी अच्छा क्वेश्चन था, ये भी अच्छा है। वीर सावरकर की एक सौ उनतालीसवीं जयंती कब मनाई गई है? तो 139वीं जयंती है वो कब मनाई गई है? तो 28 मई को मनाई गई है। किसकी? वीर सावरकर की, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ये है वीर सावरकर जी। और हिंदू महासभा के इन्होंने विकसित की थी और 7 साल तक है वो अध्यक्ष रहे थे। तो आप याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य ने विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में सीएम को नियुक्त करने का फैसला किया है? तो विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में सीएम को नियुक्त करने का फैसला है वो पश्चिम बंगाल ने किया है। किसने? पश्चिम बंगाल ने किया है। मतलब अब विश्वविद्यालय के कुलपति है वो किसको बनाया जाएगा? सीएम को बनाया जाएगा। और पश्चिम बंगाल के सीएम कौन है? ममता बनर्जी है। और पश्चिम बंगाल के बारे में अपन ने कल भी देखा था कि इसे शिक्षा जगत के लिए स्कोच पुरस्कार है वो दिया जाएगा। और मिलेगा कब? तो वो मिलेगा 18 जून को मिलेगा। मैंने बोला था ना 16 जून के आसपास थी, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं थी, लेकिन मैंने आज चर्चा की, इधर उधर देखी तो रिसर्च किया, उसके बाद में पता चला कि 18 जून को दिया जाएगा और कहाँ? नई दिल्ली में दिया जाएगा। तो ये 18 जून को वापस ये क्वेश्चन आपके सामने पक्का आएगा, देख लेना चाहिए। और ए, ये पश्चिम बंगाल, तो पश्चिम बंगाल की में एल्यूमिनियम से हल्की है ना एक मेट्रो ट्रेन बनी हुई है, जिसका उद्घाटन भी कहाँ किया गया है? तो वो पश्चिम बंगाल में किया गया है। तो आप याद रखना। हाल ही में किस राज्य में पाई गई बंदर की एक नई प्रजाति का नाम सेलापास के नाम पर रखा गया है? तो ये कहाँ पर के ये तो सेलापास के नाम पर रखा गया है। तो ये अरुणाचल प्रदेश में, कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में है वो बंदर की एक नई प्रजाति पाई गई है जिसका सेलापास के नाम पर रखा गया है। सेलापास क्या है? तो ये एक समुद्री जीव है, उसी के नाम पर रखा गया है। तो अरुणाचल प्रदेश का जिसे क्या कहा जाता है? तो उगते हुए सूर्य का स्टेट है वो कहा जाता है किसे? अरुणाचल प्रदेश को। और चलिए अपन अरुणाचल प्रदेश के बारे में भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो इसका ऑप्शन तो सी इसका सही आंसर है, तो ये आप याद रखना। और कैपिटल इसकी क्या है? तो ईटानगर इसकी कैपिटल है, सीएम पेमा खांडू है। और राज्यपाल कौन है? तो बी डी मिश्रा है। और उच्च न्यायालय कहाँ है इसका? तो वो गुवाहाटी में है। अपन ने इसके बारे में डिस्कस कर लिया। और एक और बता दूं, जो जीएसटी संग्रहण है ना, उसमें ये पहले स्थान पर है, टॉप पर कौन सा? अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 का शुरुआत कहाँ की गई है? तो ये नई दिल्ली में की गई है। कहाँ पर? नई दिल्ली में की गई है, इंडिया की कैपिटल में की गई है। तो अपन ने नई दिल्ली के बारे में कल भी क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल है। ये आज के क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गए। आई होप कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर पसंद नहीं आई है तो रीज़न कमेंट बॉक्स में दिल खोल कर बताइएगा। मैं आपके प्रत्येक कमेंट का जवाब दूंगा, पढ़ूंगा, तो और उससे जो कमी लगी है उसका उसमें इम्प्रूव भी करूँगा। तो आप रीज़न ज़रूर बताना और इस क्लास को प्यार देना, शेयर करना। और अब मैं आपसे आगे लेता हूँ, कल वापस मिलते हैं आठ बजे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।